हेलो एवरीवन, हमारा क्वेश्चन है write the electron dot structure for sodium and oxygen, show the formation of sodium oxide by the transfer of electron, what are the ion present in the compound. देखो तीन क्वेश्चन पूछा गया है, हम लोग को electron-dot स्ट्रक्चर लिखना है किसका, sodium का। Sodium होता है Na और oxygen का होता है O। अब electron-dot स्ट्रक्चर इसका अगर लिखना है तो सिंपल सा चीज समझो, electron-dot स्ट्रक्चर लिखने के लिए हम लोग को सबसे पहले जानना चाहिए कि वहां पर कितने इलेक्ट्रॉन है। तो इसका एटॉमिक नंबर 11 है और जितना एटॉमिक नंबर होता है उतना ही नंबर इलेक्ट्रॉन होता है, उतना ही नंबर प्रोटॉन होता है। तो मतलब कि इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन है, 11 इलेक्ट्रॉन है। अब ये इलेक्ट्रॉन को electron-dot स्ट्रक्चर के साथ कैसे दिखाया जाता है, तो इसके, इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो होता है वो 2 8 1 होता है, ठीक है। तो आउटर मोस्ट सेल में इसका कितना इलेक्ट्रॉन है, एक इलेक्ट्रॉन है। तो इसको आउटर मोस्ट सेल में एक इलेक्ट्रॉन है, तो यहाँ पर ये हमारा फर्स्ट ऑर्बिट, ये हमारा सेकेंड ऑर्बिट, ये हमारा थर्ड ऑर्बिट। अब यहाँ पर 1 2, अब यहाँ पे सेकेंड में है 8, 1 2 3 4 5 6 7 8 और आखिरी में है 1। तो इस तरह से होता है। उसी तरह oxygen की बात करें तो oxygen का atomic number 8, electronic configuration 2 6, outer most cell में 6 इलेक्ट्रॉन है, तो इसमें 2 सेल प्रेजेंट है। तो ये oxygen हो गया, ये हमारा फर्स्ट सेल जिसमें कि 2 इलेक्ट्रॉन होता है, और ये हमारा सेकेंड सेल जिसमें कि 6 इलेक्ट्रॉन होता है, 1 2 3 4 5 और ये 6, इस तरह से। कई बार इसको, ये तो हो गया हमारा, लेकिन इसको electron-dot स्ट्रक्चर में सिर्फ आउटर मोस्ट सेल के इलेक्ट्रॉन को दिखाया जाता है, ठीक है। तो आउटर मोस्ट सेल के इलेक्ट्रॉन को दिखाने के लिए Na लिख के हम लोग क्या करते हैं, एक डॉट डाल देते हैं। तो ये Na है। Oxygen है, oxygen के आउटर मोस्ट सेल में 6 इलेक्ट्रॉन है, तो 6 डॉट यहाँ पर होगा, 1 2 3 4 5 6, इस तरह से oxygen electron-dot स्ट्रक्चर oxygen का है, ठीक है। अब जनरली कई बार क्या होता है कि oxygen सिंगल प्रेजेंट नहीं होता, oxygen डबल फॉर्म में O2 के फॉर्म में रहता है। तो O2 के फॉर्म में अगर रहेगा तो oxygen 2 है, तो 1 2 3 4 5 6, oxygen इधर भी इसके पास भी 6 इलेक्ट्रॉन, इसके पास भी 6 इलेक्ट्रॉन आउटर मोस्ट सेल में, ठीक है। तो दोनों को ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए क्या करता है, ये यहाँ से शेयर भी कर लेता है, यहाँ से क्या करता है, शेयर भी कर लेता है। इस तरह से यहाँ से ये अपना ऑक्टेट कंप्लीट करता है और ये इस तरह से यहाँ अपना ये ऑक्टेट कंप्लीट करता है। तो इस तरह से यहाँ formation होता है। अब दूसरा क्वेश्चन पूछा गया है show the formation of sodium oxide by the transfer of electron. अब sodium oxide का ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन को दिखाना है हम लोग को कैसे, तो यहाँ पे क्या है, फॉर्मूला है Na2, तो Na कितना यूज हुआ है, दो Na है, दो Na लिख लेते हैं और एक oxygen है। अब इसका भी एटॉमिक नंबर 11, इसका भी 11, इसका 8, इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 281, इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 281 और इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 26। इसको ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए, oxygen को ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए क्या चाहिए, दो इलेक्ट्रॉन चाहिए। क्यों ऑक्टेट कंप्लीट करता है, क्योंकि ये स्टेबल फॉर्म में चला जाएगा। और sodium को स्टेबल फॉर्म में जाने के लिए एक इलेक्ट्रॉन क्या करना है, डोनेट करना है, और इसको भी एक इलेक्ट्रॉन डोनेट करना है। तो oxygen क्या करेगा, दोनों से एक एक इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा। तो oxygen के पास आउटर मोस्ट सेल में कितने इलेक्ट्रॉन है, सिक्स इलेक्ट्रॉन है, one two three four five six. ये sodium है, sodium के आउटर मोस्ट सेल में कितना इलेक्ट्रॉन है, एक। ये sodium है, इसके आउटर मोस्ट सेल में कितना इलेक्ट्रॉन है, एक। तो ये यहाँ से अपना इलेक्ट्रॉन दे देता है और ये यहाँ से इलेक्ट्रॉन दे देता है। जैसे ही ये इलेक्ट्रॉन देगा, इसमें क्या होगा, ये टू एन ए प्लस बन जाएगा और ये ओ टू माइनस बन जाएगा, और यही दोनों आपस में मिलकर क्या बना लेते हैं, Na2O बना लेते हैं। ठीक है, तो इस तरह से ये हमारा ट्रांसफर होता है इलेक्ट्रॉन। और इसमें जो आखिरी क्वेश्चन पूछा गया है, बोला है what are the ion present in the compound. Compound में कौन सा आयन प्रेजेंट होता है, तो एक देखो पॉजिटिव आयन है, एक निगेटिव आयन है। तो पॉजिटिव आयन को हम लोग कैटायन बोलते हैं, कैटायन, और निगेटिव आयन को हम लोग एनायन बोलते हैं। तो कौन कौन सा आयन प्रेजेंट होता है, what are what are the ion present in the compound, cation and anion are present in the compound. तो इस तरह से ये तीनों क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो चुका है। आई होप ये क्वेश्चन आपको भी समझ में आया होगा। That's all, thank you.